Good morning students. SV ACADEMY RAWLA की ऑनलाइन क्लासेज में आपका हार्दिक स्वागत है। Class twelfth, subject English, book first rainbow, lesson first, water. पिछले वीडियो में अपने इसी लेसन को पढ़ रहे थे, उसी से आगे आप इसे कंटिन्यू करेंगे। आपकी बुक के पेज नंबर सेकंड का paragraph. Let's start. The flow of water has undoubtedly played a great part and a beneficent one in the geological processes by which the soil on the earth's surface has been formed from the rocks of its crust. जल के प्रवाह ने भूगर्भीय प्रक्रियाओं में निसंदेह एक बड़ी एवं लाभदायक भूमिका अदा की है, जिसके द्वारा गर्भीय चट्टानों से पृथ्वी की सतह की मिट्टी का निर्माण किया गया है। The same agency, however, under appropriate conditions can also play a destructive part and wash away the soil, which is the foundation of all agriculture and if allowed to proceed unchecked can have the most disastrous effects on the life of the country. हालांकि यही जल प्रवाह है समुचित यानी कि उचित स्थितियों में विनाशकारी भूमिका भी निभा सकता है, यानी कि उस जल के लिए अगर परिस्थितियां अनुकूल हो, यानी कि उसको बहने की स्वतंत्रता हो, तो वह विनाशकारी भूमिका भी निभा सकता है और मिट्टी को बहाकर ले जा सकता है, जो संपूर्ण कृषि का आधार है, यानी कि वो उपजाऊ मिट्टी जिसको पानी अपने साथ बहाकर ले जा सकता है, जो कृषि का आधार है। और यदि इस जल प्रवाह को बिना रोक टोक, अनचेक्ड का मतलब रोक टोक, आगे बढ़ना दी आगे बढ़ने दिया जाए तो देश के जीवन पर इसके सर्वाधिक विनाशकारी प्रभाव हो सकते हैं। The problem of soil erosion is one of serious import in various countries, especially in many parts of India.
विभिन्न देशों में और विशेष रूप से भारत के बहुत से भागों में मृदा अपरदन की समस्या एक गंभीर अर्थ रखती है। The conditions under which it occurs and the measures by which it can be checked are deserving of the closest study. वे परिस्थितियाँ जिनमें यह, यानी कि किसकी बात हो रही है, मृदा अपरदन की बात हो रही है, सॉइल इरोजन की बात हो रही है, वे परिस्थितियाँ जिनमें मृदा अपरदन होता है, इसे रोकने के उपाय सर्वाधिक गहन अध्ययन के योग्य हैं। Soil erosion occurs in successive steps, the earliest of which may easily pass unnoticed. मृदा अपरदन या मृदा क्षरण है वो कई चरणों के अंदर घटित होता है, यानी कि मृदा अपरदन है उसके कई चरण होते हैं। The earliest of which way may easily pass unnoticed, उनमें से जो सबसे पहले या जो प्रारंभिक चरण है वह तो आसानी से बिना ध्यान के ही चले जाते हैं, उनकी तरफ हम ध्यान ही नहीं देते हैं। यानी कि थोड़ी बहुत पानी की बहाव से अगर थोड़ी बहुत मिट्टी का कटाव होता है तो हम उसकी तरफ ध्यान ही नहीं देते हैं और वो हमारे ध्यान में आए बिना ही निकल जाते हैं। In the later stages the cutting up and washing away of earth is only too painfully apparent in the formation of deep gullies and ravines which make all agriculture impossible. और बाद के चरणों के अंदर, यानी कि उसके बाद के जो चरण होते हैं, बाद के चरणों में मिट्टी का कटाव और मिट्टी का बह जाना गहरी नालियों और खाइयों इत्यादि के बनने के रूप में मात्र अत्यधिक दुखदायी रूप से स्पष्ट होता है। और ये जो नालियाँ और जो गड्ढ वगैरह जो भी बन जाते हैं संपूर्ण कृषि को असंभव बना देते हैं। Sudden bursts of excessively heavy rain resulting in a large runoff of surplus water is the principal factor in causing soil erosion. अत्यधिक भारी वर्षा का अचानक फट पड़ना, बर्स्ट का मतलब फटना, अत्यधिक भारी वर्षा का अचानक फट पड़ना जिसके परिणाम स्वरूप अधिशेष जल बह जाता है और मृदा अपरदन का मुख्य कारण बनता है।
Contributory causes are the slope of the land, removal of the protective coat of vegetation, the existence of ruts along which the water can flow with rapidly gathering momentum and the absence of any check to such flow. और उसके बाद में यानी कि इस मृदा अपरदन के लिए उस पानी के बहाव को तेज करने में कौन कौन से सहयोगी कारक हैं उनकी बात हो रही है। तो लेखक बताते हैं कि इसके सहयोगी कारण में भूमि का ढलाऊ होना, यानी कि भूमि ढलाऊ होती है, भूमि में ढलान होता है, वनस्पति रूपी जो सुरक्षात्मक आवरण है वो हट जाता है। कोट का मतलब आवरण, यानी कि वनस्पति रूपी जो सुरक्षात्मक आवरण है वो हट जाता है। उसके अलावा भूमि में बनी लीकों का अस्तित्व, जिनसे होकर लीकों यानी कि पानी के बहाव की वजह से छोटी छोटी जो नालियाँ बन जाती है उस ढलवां भूमि के अंदर नीचे की तरफ नालियों की जैसी लीकें बन जाती है, जिनसे होकर जल तेजी से गति पकड़ता हुआ बह जाता है और इस प्रकार के बहाव पर किसी भी रोक का अभाव होता है। यानी कि ऊपर से जब नीचे की तरफ पानी बह रहा है और उन नालियों को अगर पाट भी दिया जाए मिट्टी वगैरह डाल के या किसी भी तरीके से, तो वो पानी उसके ऊपर से भी बह जाता है। तो इसका मतलब अपने उसको रोक पाने में भी असक्षम होते हैं। Incredibly large quantities of precious soil can be washed away if such conditions exist, as is unhappily too often the case. यदि ऐसी स्थितियाँ बनी रहती है, जैसा कि दुखपूर्ण रूप से प्राय होता ही है, तो बहुमूल्य मिट्टी की अविश्वसनीय रूप से बड़ी मात्रा बह सकती है। The menace which soil erosion presents to the continuance of successful agriculture is an alarming one in many parts of India, calling urgently for attention and pre- preventive action. मृदा अपरदन सफल कृषि के जारी रहने के सम्मुख जो संकट उपस्थित करता है, यानी कि ये भूमि का कटाव है वो जो एक कृषि को सफल बनाने के लिए जो प्रयास है उसके समक्ष एक संकट उपस्थित कर रहा है, यानी कि वो उसमें बाधा बनकर उभर रहा है। वह भारत के बहुत से भागों में खतरे का सूचक है और जो शीघ्र ही ध्यान व रोकथाम संबंधी गतिविधि की मांग कर रहा है। कहने का मतलब अगर इस तरह से ये होता रहा तो कृषि है वो असंभव हो जाएगी। इसलिए इसकी तरफ यानी कि भूमि अपरदन को रोकने की तरफ कोई तुरंत कार्रवाई की जानी चाहिए। The terracing of land, the construction of bunds to check the flow of water, the practice of contour cultivation and the planting of appropriate types of vegetations are amongst the measures that have been suggested. यानी कि उसके बाद में यहाँ लेखक हमें उस भूमि अपरदन को रोकने के कुछ उपायों के बारे में बात करते हुए बता रहे हैं और वो कहते हैं कि भूमि के कटाव को रोकने के लिए हमें क्या करना चाहिए। भूमि को सोपानकृत करना, जल के बहाव को रोकने के लिए बांधों का निर्माण करना और सीढ़ीदार खेती या समोच्च कृषि जिसको बोलते हैं की प्रथा को चलन में लाना, समुचित प्रकार की वनस्पति उगा उगाना सुझाए गए उपायों में से हैं। यानी कि हमें इस मृदा अपरदन को, इस भूमि के कटाव को रोकने के लिए इन रोकथाम को उपयोग में लाना चाहिए। It is obvious that the aim should be to check the flow of water at the earliest possible stage before it has acquired any appreciable momentum and corresponding large destructive power. It is obvious, यह स्पष्ट है कि जल के बहाव को शीघ्रतम और संभव हो सके तो प्रथम चरण पर रोकना हमारा उद्देश्य होना चाहिए। यानी कि लेखक कहते हैं कि यह तो स्पष्ट ही है कि जो जल का बहाव है उसको जल्दी से जल्दी और उसकी प्रथम अवस्था जो है, उसका प्रथम चरण है, उसी में ही रोक देना चाहिए, इससे पहले कि जल के बहाव की यह समस्या काफ़ी गति पकड़ ले, मोमेंटम गति पकड़ ले और परिणाम स्वरूप बहुत अधिक विनाशकारी शक्ति ग्रहण कर ले। Water is the basis of life. जल जीवन का आधार है। Every animal and every plant contains a substantial proportion of free or combined water in its body and no kind of psychological activity is possible in which the fluid does not play an essential part. और उसके बाद में लेखक उस जल के प्रत्येक जीव के लिए उसकी उपयोगिता के बारे में बात कर रहे हैं और वो बताते हैं कि प्रत्येक जीव व प्रत्येक पौधे के शरीर में स्वतंत्र रूप से या किसी न किसी चीज़ में सम्मिलित रूप से जल की एक पर्याप्त मात्रा होती है और कोई भी ऐसी शारीरिक गतिविधि बिना जल के संभव नहीं है। यानी कि कोई भी ऐसी शारीरिक गतिविधि संभव नहीं है जिसमें यह द्रव यानी कि जल एक बहुत अधिक महत्वपूर्ण भूमिका न निभाता हो। यानी कि कोई भी ऐसी शारीरिक या भौतिक गतिविधि नहीं है जिसमें जल की कोई भूमिका ना हो। Water is of course necessary for animal life, while moisture in the soil is equally imperative for the life and growth of plants and trees, though the quantity necessarily varies enormously with the species. उसके बाद में वो बताते हैं कि जितना जल जीवों के लिए उपयोगी है, उसी तरह से वास्तव में जल प्राणी जीवन के लिए आवश्यक है, जबकि पौधों व वृक्षों के जीवन व वृद्धि के लिए मिट्टी में नमी उतनी ही आवश्यक है। यानी कि जिस तरह से प्राणियों के लिए जल अपने वास्तविक रूप में आवश्यक है, उसी तरह से पेड़ पौधों की वृद्धि के लिए और उनके जीवन के लिए वही जल मिट्टी के अंदर नमी का काम करता है और वो नमी उन पौधों की वृद्धि के लिए और जीवन के लिए आवश्यक है। हालाँकि विभिन्न प्रजातियों में जल की मात्रा आवश्यक रूप से बहुत अधिक भिन्न भिन्न होती है, यानी कि एक जैसी आवश्यकता नहीं होती है। The conservation and utilization of water is thus fundamental for human welfare. इस प्रकार जल का संरक्षण व समुचित उपयोग मानव कल्याण का आधार है। Apart from artesian water, the ultimate source in all cases is rain or snowfall. और उसके बाद में वो बताते हैं कि जल कहाँ कहाँ से हम प्राप्त करते हैं, तो उसके बारे में वो बात करते हुए कहते हैं कि गहरे कुओं से प्राप्त जल के अतिरिक्त, यानी कि भूमि से निकाले गए जल के अतिरिक्त सभी मामलों में जल का अंतिम स्रोत या तो वर्षा या फिर हिमपात होता है। यानी कि आपने अगर भूमिगत जल की बात छोड़ दी जाए तो अपना पानी प्राप्त करने का जो अंतिम स्रोत है वो क्या है? या तो हिमपात है या फिर वर्षा, तो ही तो है। Much of Indian agriculture depends on seasonal rainfall और भारत की अधिकांश कृषि है वो मौसमी वर्षा पर निर्भर करती है and is therefore very sensitive to any failure or irregularity of the same. यानी कि जैसा कि हम जानते हैं कि भारत की अधिकांश कृषि है वो मौसमी वर्षा पर निर्भर करती है, इसलिए भारतीय कृषि वर्षा की किसी प्रकार की अनुपस्थिति या अनियमितता के प्रति बहुत संवेदनशील है। मतलब यानी कि अगर वर्षा कम होती है तो या फिर बहुत अधिक होती है तो भारतीय कृषि है वो इससे बहुत अधिक प्रभावित होती है। अगर वर्षा बिल्कुल भी नहीं होगी तो वो क्या है, जलकर सूख कर नष्ट हो जाएगी, और बहुत अधिक मात्रा में होगी तो बाढ़ की कंडीशन से वो उस अधिक पानी में डूब कर नष्ट हो जाएगी। The problems of soil erosion and of inadequate or irregular rainfall are closely connected with each other. और उसके बाद में वो बताते हैं कि मृदा अपरदन और अपर्याप्त या अनियमित वर्षा की समस्याएँ एक दूसरे से घनिष्ठ रूप से संबंधित है, यानी कि या तो बिल्कुल भी वर्षा नहीं होती है या फिर बहुत अधिक वर्षा होती है या बहुत कम वर्षा होती है, अनियमित रूप से वर्षा होती है, और जो मिट्टी का अपरदन होता है वो आपस में एक दूसरे से घनिष्ठ संबंधित है। यानी कि अगर वर्षा बिल्कुल नहीं होती है तो मिट्टी की ऊपरी परत सूख जाती है और जब तेज़ हवाएं चलती है तो उसका अपरदन होता है, और बहुत अधिक वर्षा होती है तो भी उस पानी के बहाव की वजह से मिट्टी का अपरदन होता है। It is clear that the adoption of techniques preventing soil erosion would also help to conserve and keep the water where it is wanted. In other words, on and in the soil, and such techniques therefore serve a double purpose. और उसके बाद में वो क्या बताते हैं कि यह भी स्पष्ट है कि मृदा अपरदन को रोकने वाली तकनीकों को अपनाने से जल के संरक्षण व इसकी आवश्यकता के स्थान पर इसे बनाए रखने में सहायता मिलेगी। यानी कि अगर हम मिट्टी अपरदन को रोकना है तो उसके लिए जल का संरक्षण करना होगा, और जल का संरक्षण करेंगे तो उससे हमें एक और फ़ायदा मिलेगा, वो क्या कि जहाँ हमें जिस मात्रा में जल की आवश्यकता है वहाँ पर वो उसी मात्रा में हमें उपलब्ध होगा। And such techniques therefore serve a double purpose. और उसके बाद में वो कहते हैं कि दूसरे शब्दों में मिट्टी के ऊपर तथा मिट्टी में जल को बनाए रखने में सहायता मिलेगी, और इस प्रकार की तकनीकें हैं वो दोहरा उद्देश्य सिद्ध करती है। यानी कि इसके माध्यम से हम अपना जो उद्देश्य है, दो उद्देश्यों को प्राप्त कर सकते हैं। It is evident however that in a country having only seasonal rainfall an immense quantity of rain water must necessarily run off the ground. और उसके बाद में वो कहते हैं यह भी स्पष्ट है यानी कि हालाँकि यह भी स्पष्ट है कि एक ऐसे देश में जहाँ मात्र मौसमी वर्षा होती है या बहुत कम वर्षा होती है, वर्षा जल की एक बहुत बड़ी मात्रा अवश्य ही आवश्यक रूप से ज़मीन के ऊपर से बह जाती है। यानी कि अगर वहाँ पे कोई भी जल संरक्षण की टेक्निक का यूज़ नहीं किया गया है तो वो पानी बेकार भी ही बह जाता है। The collection and utilization of this water is therefore of vital importance. इसलिए इस जल का संरक्षण व समुचित उपयोग अत्यधिक महत्वपूर्ण है। Much of it flows down into the streams and rivers and ultimately finds its way to the sea. इनमें से अधिकांश, यानी कि जो सीजनल रेनफॉल होता है, मौसमी वर्षा जो होती है, उसमें से पानी जो बह जाता है उसकी बात हो रही है कि अधिकांश जल छोटी बड़ी नदियों व धाराओं में बह बहता हुआ अंततः समुद्र में पहुँच जाता है। और जैसा कि हम जानते हैं समुद्र का पानी खारा होता है, जब वो पानी उसके साथ जाके मिलता है तो वो भी यूजलेस बन जाता है, अनुपयोगी हो जाता है। Incredibly large quantities of the precious fluid are thus lost to the country. और वो कहते हैं कि इस प्रकार देश के इस बहुमूल्य द्रव की अविश्वसनीय रूप से बहुत बड़ी मात्रा की हानि हो जाती है, कि यानी कि हम बहुत अधिक मात्रा में उस जल को बेकार में ही गंवा देते हैं। आशा करता हूँ आपको ये लेसन समझ में आया होगा। आज के इस वीडियो में इतना ही। नेक्स्ट वीडियो में इसे कंटिन्यू करेंगे। तब तक के लिए good bye, thanks for watching and have a nice day.